यदि आप हमेशा सची कहते हैं, तो आपको कभी किसी चीज याद रख रहे की जरूरती नहीं परेगी। ये Mark Twain ने कहा था, मैं हूँ शायन, आप देख रहे हैं Insider Expert। दोस्तों, आज की सबसे पहली Tech News आपल की तरफ से हैं, कि आपल का iPhone 8 शायर तिन वरियंट्स में मिलेगा। एक 5.1 या 5.2 इंच विद OLED डिस्पले, दूसरा 5.5 इंच LCD डिस्पले के साथ, और तीसरा 4.7 इंच वो भी LCD पैनल के साथ, और ये 4.7 इंच जो वर्षन होगा, उसमें आपको Dual Cameras देखने को नहीं मिलेंगे। आज की दूसरी खबर ये है, कि LG का V20 जिसमें उपर की तरफ एक सेगंडरी डिस्पले देखने को मिलता था, वो LG V30 में नहीं होगा। उसके जगा में शायद कुछ अनोखा और जादा इनोवेटिव आ सकता है। तीसरी खबर सामसंग की तरफ से है, कि सामसंग का J3 2017 वाला वर्शन शायद बहुत जल्द ही लॉंच होने वाला है। जिसमें आपको एक 1080p डिस्पले देखने को मिलेगा, डेर या 2GV का RAM मिल सकता है, और जिसमें आपको 4G और VOLTE का सपोर्ट मिलेगा। कीमत रखी जाएगी 10,000 रुपै के अंदर। दोस्तो अगली जो खबर है, वो 1 प्लस 3 के लिए है, कि 1 प्लस 3 में Oxygen OS 3.5.6, Beta 7 का अपडेट आना चालू हो गया है, जो अपडेट का साइज करीब करीब डेर जी भी है, इसमें आपको UI इंप्रूब्मेंट्स, बैटरी इंप्रूब्मेंट्स के संग और कुछ मिल सकता ह और एक New Audio Technology भी मिल सकता है, बिहार सरकार ने घोसित कर दिया है, कि बिहार के कोलेजों में Free Wi-Fi, केबल मात्र स्टूडेंट्स ही यूज कर सकते है, और कोई नहीं, आज की अंतिम खबर यह है, कि ली इको और कूल पैड ने मिलकर और एक फोन तयार कर लिया है, जो कि चाइने वेबसाइट टेना सर्टिफिकेशन में देखने को मिला है, इसमें आपको 1080p 5.5 इंच का डिस्पले मिलेगा, Snapdragon 821 SOC मिलेगा, 3 और 4 GB का RAM मिलेगा, 32, 64 और 118 GB का वैरियंस में ये सेट आएगा, इसमें आपको पीछे की तरफ एक 16 MP का शूटर और सामने की तरफ एक 8 MP का कैमेरा दिखने को मिलेगा, 4000 mAh की बैटरी रहेगी और ये Android Marshmallow के उपर होगा, तो दोस्तों फिलाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार, जैहिंद, वन्दमातरम करज़ एक रचिंद, नमस्कार, जैहिंडते हैं, पुझे हैं, भ الشुझे में, टॉके बiquementThat